नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टेम इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजी में। जो क्वेश्चन सीरीज अपनी चल रही है हंड्रेड क्वेश्चंस की, उनमें आज का जो पेपर है उसमें अपन जो पचास क्वेश्चन हैं वो लेके आए और ये क्वेश्चन वन बाई वन है ताकि आपको जो है अच्छी तरह से दिखाई दे सके, क्योंकि दो जो पिछले पेपर थे उनमें कुछ समस्याएँ उत्पन्न हो रही थी कि जो डाटा थे मोबाइल डाटा उसकी स्पीड कम होने के कारण जो है वो स्पष्ट दिखाई नहीं दे पा रहा था। तो आज एक एक लेके आए, चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, यदि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और शेयर करें। यदि आपको क्वेश्चन से क्या आंसर आ रहे हैं तो क्वेश्चन नंबर लगा के कमेंट्स में उसका आंसर दे ताकि ये पता लग सके कि आपको कितना क्वेश्चन आ रहे हैं। चलिए बात करते हैं अब आज की। प्लाज्मोडेस्मेटा संयोजन सहायक होते हैं। तो प्लाज्मोडेस्मेटा क्या होते हैं, देखिए जो दो पादप कोशिकाएं आपस में जुड़ती है तो उनकी कोशिका भित्ति में जो गर्त होते हैं उन गर्तों से प्लाज्मोडेस्मेटा का निर्माण होता है, जिनके बीच जो छिद्र है उनसे जो कोशिकाओं के मध्य पदार्थ होते हैं उनकी गति होती है। तो इसका जो आंसर है वो आ जाएगा आंसर नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर दो, मूल विभज्योतक का प्रशांत केंद्र कार्य करता है। यानी जो मूल विभज्योतक है उसमें जो शांत केंद्र पाया जाता है जहाँ की कोशिकाएं बहुत ही कम विभाजन करती है, तो उस क्षेत्र में इनका कार्य क्या है? तो ऑप्शन ए है परिपक्वन के दौरान भोजन के भंडारण स्थल की तरह कार्य करना, वृद्धि हार्मोन के भंडार की तरह कार्य करना, विभज्योतक की क्षतिग्रस्त कोशिकाओं की पुनः पूर्ति के लिए निश्चय या निश्चय यानी रिजर्व की तरह कार्य करना, या जल अवशोषण क्षेत्र की तरह कार्य करना। तो ये क्या करती है कि एक रिजर्व क्षेत्र होता है जो कोशिका के विभाजन के लिए एक प्रकार से निष्क्रिय अवस्था में रहता है, लेकिन जब भी जो मूल है उसको क्षति होती है तब ये सक्रिय हो जाता है और मूल में जो वृद्धि करवाने का कार्य करता है। इन जो विभज्योतक की क्षतिग्रस्त कोशिकाएं हैं उनकी पूर्ति के लिए ये रिजर्व के रूप में पाया जाता है। तो जो सी है वो इसका सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की बात करें अब अपन। एजोला एक जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है। अभी क्यों प्रयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन है ये बहुत जैव संहति उत्पन्न करने के लिए बहुत तेजी से बढ़ता है। इसमें नाइट्रोजन स्थिर कारक राइजोबियम का साहचर्य होता है। इसमें नाइट्रोजन स्थिर कारक नीलहरित जीवाणु का साहचर्य होता है और इसमें कवक मूल का साहचर्य होता है। तो देखिए होता क्या, जो एजोला है वो एक जलीय फर्न है और इसमें जो नीलहरित शैवाल हैं जिन्हें अपन एनाबीना कहते हैं वो सहजीवी संबंध के रूप में उपस्थित होता है, जिसके कारण इसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की जो क्षमता है वो उत्पन्न हो जाती है। तो इसके कारण जो सी नंबर का ऑप्शन है वो इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर चार की बात करें अपन। कोई व्यक्ति अपनी नेत्र दृष्टि सुधारने के लिए अवतल लेंस युक्त चश्मा पहनता है, लेकिन जब वह इसका उपयोग नहीं करता या चश्मा नहीं पहनता तब दूरस्थ वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। तो दूरस्थ वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा ये आपको बताना है। तो <clears throat> होता क्या है कि जब भी व्यक्ति अवतल लेंस का उपयोग करता है तो उसको निकट दृष्टि दोष होता है। तो इस वजह से जो प्रतिबिंब है निकट दृष्टि दोष में वो कहाँ बन जाता है, दृष्टि पटल के सामने बन जाता है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है वो क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच में। दिए गए कोडोन में से कौन सा यूजीसी के समान सूचना कोड करता है? तो यूजीसी के समान जो सूचना कोड है वो कौन करता है? देखिए यूजीसी का कार्य होता है सिस्टीन एमिनो अम्ल को कोडित करना, और इसी प्रकार से जो सिस्टीन अम्ल है उसको कोडित करता है जी यू जी। तो सही आंसर क्या हो जाएगा अपने जी यू जी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन। छठा प्रश्न, सॉरी, लंबी बीमारी से ग्रस्त व्यक्तियों को स्वास्थ्य की पुनः प्राप्ति के लिए भोजन में स्पाइरुलाइना नामक शैवाल को शामिल करने की सलाह दी जाती है। अब ये सलाह क्यों दी जाती है? देखिए पहला ऑप्शन इसमें ये भोजन के पाचन में सहायक होता है, दूसरा है ये प्रोटीन की यानी इसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है, तीसरा है इसमें प्रतिजैविक लक्षण होते हैं, और चौथा है ये आंत्रीय माइक्रोफ्लोरा को पुनर्जीवित करता है। तो देखिए स्पाइरुलाइना जो है उसमें बात करें अपन शैवाल में तो प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो प्रोटीन अधिक मात्रा में पाए जाने के कारण जो रोगग्रस्त व्यक्ति होते हैं उन्हें प्रोटीन लेने की सलाह दी जाती है और प्रोटीन प्राप्त हो जाता है किससे, स्पाइरुलाइना से। तो इसका जो आंसर नंबर बी है वो क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन।
सातवां क्वेश्चन, महिलाओं के आर्तव चक्र की वह प्रावस्था जो सात से आठ दिन तक चलती है क्या कहलाती है? तो देखिए बात करें अपन पुटक प्रावस्था पहला ऑप्शन, दूसरा है अंडोत्सर्ग प्रावस्था, तीसरा है पीतपिंड प्रावस्था और चौथी है रजोधर्म प्रावस्था। तो इसमें सात से आठ दिन तक जो चलने वाली प्रावस्था है वो हो जाएगी कौन सी? ए, पुटक प्रावस्था। ये अंडोत्सर्ग प्रावस्था केवल एक ही दिन की प्रावस्था है, रजोधर्म प्रावस्था तीन से पाँच दिन की प्रावस्था है और जो पीतपिंड प्रावस्था है वो लगभग अट्ठाईस दिन, सो अट्ठाईस में से यानी चौदह के बाद की, यानी चौदह से लेकर अट्ठाईस, यानी कहें तो अपन तेरह से लेकर चौदह दिन की प्रावस्था है। चलिए बात करते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रतिबंधन एंजाइम। प्रतिबंधन एंजाइम क्या होते हैं? देखिए एंडोन्यूक्लियेज होते हैं जो डीएनए को विशिष्ट स्थलों पर से विदलित करते हैं या विद्यमान डीएनए या आरएनए को पूरा के डीएनए बनाते हैं। सी ऑप्शन है डीएनए खंडों को काटते या जोड़ते हैं और डी ऑप्शन है संवाहकहीन प्रत्यक्ष जीन स्थानांतरण में सहायक होते हैं। तो एंडोन्यूक्लियेज है ये एक प्रकार के प्रतिबंधन एंजाइम क्या होते हैं? एंडोन्यूक्लियेज होते हैं जो विशेष स्थल होते हैं जो डीएनए पर, वहाँ से डीएनए को काटने या विदलित करने का कार्य करते हैं और उन स्थलों को अपन कहते हैं पैलिंड्रोमिक न्यूक्लियोटाइड अनुक्रम। जैसे इको आर फर्स्ट है तो ये क्या है? एक प्रतिबंधन एंडोन्यूक्लियेज है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन, क्वेश्चन नंबर नाइन, वेगस तंत्रिका के अत्यधिक उद्दीपन से उद्दीपन से मनुष्य में कौन सा रोग हो जाएगा? तो कर्कश स्वर हो जाएगा, पेप्टिक अल्सर हो जाएगा, प्रोटीन का क्षयमान पाचन हो जाएगा, या बात करें मध्य पट का अनियमित संकुचन हो जाएगा। तो इसमें जो पेप्टिक अल्सर है उसकी समस्या उत्पन्न होती है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो सही हो जाएगा। चलिए दसवां क्वेश्चन, किसी एंजाइम के स्पर्धी संदमन का उदाहरण है। स्पर्धी संदमन का मतलब कि इस पर प्रतिस्पर्धा करते हुए उसको क्या करता है? संदमित करता है। तो मेलिक अम्ल द्वारा सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज का संदमन, साइनाइड द्वारा साइटोक्रोम ऑक्सीडेज का संदमन, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट हेक्साकाइनेज का संदमन और बात करें अपन कार्बन डाइऑक्साइड द्वारा कार्बोनिक एनहाइड्रेज का संदमन। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर ए है वो सही हो जाएगा, मेलोनिक अम्ल द्वारा सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज का संदमन। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह पे आ जाए। ग्यारह में है अपने, एक व्यक्ति अधिक मूत्र निष्कासित करता है तथा अधिक पानी पीता है, परंतु उसका रुधिर ग्लूकोज स्तर सामान्य है, रुधिर में ग्लूकोज सामान्य है, इस अवस्था का क्या कारण हो सकता है? तो देखिए पहला ऑप्शन है इसमें अग्नाशय द्वारा इंसुलिन स्रावण में कमी, पश्च पीयूष ग्रंथि द्वारा वेसोप्रेसिन स्रावण में कमी, मूत्र की ग्लूकोज सांद्रता में गिरावट, और जो डी ऑप्शन है वो है ग्लूकोगोन स्रावण में वृद्धि। तो जो ऑप्शन नंबर बी है पश्चिम पीयूष ग्रंथि द्वारा वेसोप्रेसिन के स्रावण में कमी, इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर ही हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की बात करें अपन कि जैविक आवश्यकता, जैविक सॉरी जैविक ऑक्सीजन आवश्यकता यानी बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड जिसको अपन बीओडी कहते हैं, एक माप है। इन बीओडी द्वारा किसका मापन किया जाता है? ऑप्शन ए जल स्रोतों में उड़ेले गए औद्योगिक अपशिष्टों की, जैविक यौगिकों द्वारा प्रदूषित जल के विस्तार की, पृथक न होने योग्य कार्बन मोनोऑक्साइड की हीमोग्लोबिन युक्त मात्रा की, रात्रि में हरे पौधों को आवश्यक ऑक्सीजन की मात्रा की। तो इसमें होता है क्या, जो बीओडी है वो जल में प्रदूषण की सूचक होती है, यानी जल में कितनी मात्रा में जो प्रदूषक उपस्थित है। यदि बीओडी अधिक होती है तो प्रदूषण भी अधिक होता है, बीओडी कम होती है तो प्रदूषण भी कम होता है। तो अपने इसका जो आंसर है कि जैविक यौगिकों द्वारा प्रदूषण के जल के विस्तार की, तो बी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। सोमोक्लोन विभिन्नता देखी जाती है। सोमोक्लोन विभिन्नता किसमें देखी जाती है? उत्तक संवर्धित पौधों में, असंगजनकों में, बहुगुणिता में, कायिक परिवर्धित पादपों में। तो सोमोक्लोनी विभिन्नता का मतलब सोमोक्लोन किसी एक कोशिका को जब अपन संवर्धन माध्यम में रखकर उसका संवर्धन करते हैं तो ऊतकों का समूह बनता है, उससे जो पौधे प्राप्त किए जाते हैं वो एक प्रकार से सोमोक्लोन कहलाते हैं। यदि उनमें कुछ भिन्नताएं पाई जाए तो उन्हीं भिन्नताओं को अपन सोमोक्लोनी भिन्नताएं कहते हैं, जो सामान्यतः उत्तक संवर्धित पौधों में प्राप्त होती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। किट रस्ट जिसको कहें, कंड स्मट जिसको कहें और छत्रक मशरूम, ये तीनों होते हैं रोगजनक, मृतोपजीवी, एस्कोकार्प युक्त या बेसिडियोकार्प युक्त। तो ये जो सब हैं उनमें बेसिडियो जो कार्प जो है वो सभी में पाई जाती है। तो आंसर डी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए प्राक केंद्रीय प्रोकैरियोट्स में वर्णकधर होते हैं। वर्णकधर जो होते हैं वो क्या होते हैं? ऑप्शन ए कोशिका रंजन के लिए उत्तरदायी विशिष्ट कणिकाएं, बी जीवों की आकृति बनाए रखने की उत्तरदायी रचनाएं, अंतःकोशिकीय रचनाएं जिनके द्वारा विभिन्न उपापचयी गतिविधियां होती है, और ऑप्शन डी है आंतरिक कोशिका तंत्र जो प्रकाश संश्लेषी जीवाणु में विस्तरण या सम्मिश्रण करते हैं। तो सही आंसर का आप बात थोड़ा बताएं, देखिए क्या आएगा इसमें।
प्रोकैरियोटिक कोशिका में वर्णकधर होते हैं। वर्णकधर क्या होते हैं? वर्णकधर से मतलब है कि इनमें जो प्रकाश संश्लेषण की क्षमता है वो इन्हीं वर्णकधर द्वारा उत्पन्न होगी। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर ही हो जाएगा। आंतरिक कोशिका तंत्र जो प्रकाश संश्लेषी जीवाणु में विस्तरण और मिश्रण तथा मिश्रण हो जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें अपन। एक कलम को एक स्कंद में निरूपित किया जाता है। उत्पन्न फलों की उत्तमता का निर्धारण किस के जीन प्रारूप द्वारा होगा? स्कंद के, कलम के, स्कंद व कलम दोनों के, न तो कलम के और नहीं स्कंद के। तो देखिए दोस्तों, जब भी अपन कलम लगाते हैं तो कलम लगाने का तात्पर्य यही होता है कि एक घटिया स्कंद पर एक उन्नत गुणों वाली जो कलम है उसको क्या किया जाए, रोपित किया जाए। क्योंकि जो कलम से उत्पन्न जो पौधा है उसके सारे गुण किस पर निर्भर करते हैं? कलम के गुणों पर निर्भर करते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर ही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह पे आ जाए। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल संबंधित है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किससे संबंधित है? दृढ़ जैविक प्रदूषकों से, ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन से, उन तत्वों से जो ओजोन परत का ह्रास करते हैं, या जीन उत्परिवर्तन जीवों की सुरक्षा से। तो जो सत्रहवां है वो अपने उन तत्वों से हैं जो ओजोन परत को क्या करते हैं, ह्रास करते हैं। सीएफसी से संबंधित है, सीएफसी के उत्सर्जन को कम किया जाए। तो आंसर नंबर सी इसका सही हो जाएगा। चलिए अठारह देखिए, कीस्टोन प्रजातियां सुरक्षा योग्य है क्योंकि, क्योंकि जाए सुरक्षा इनकी, ये कठिन वातावरणीय परिस्थितियों में भी जीवित रहती है, ये मृदा में उपस्थित खनिजों की पहचान करने में सहायक होती है, ये अति शोषण के कारण दुर्लभ हो जाती है, और डी है अन्य प्रजातियों की सहयोगी होती है। तो ये होती क्या है, अन्य प्रजातियों की सहयोगी होती है, जिसके कारण इनको बचाना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक है। चलिए उन्नीस नंबर का क्वेश्चन, निरूपण की क्रिया द्विबीजपत्री पौधों में सफल होती है परंतु एक बीज पत्री पौधों में सफल नहीं होती, क्योंकि द्विबीजपत्री पौधों में कुछ विशेषताएं पाई जाएगी जो एक बीजपत्री में नहीं मिलेगी। वो कौन सी इसमें? छल्लेनुमा आकृति में व्यवस्थित संवहन पुल, द्वितीयक वृद्धि के लिए एदा, वाहिनिकाएं तथा एक छोर से दूसरे छोर तक व्यवस्थित तत्व होते हैं और काग एदा होती है। तो इसमें ऐसी कौन सी रचना है जो एक बीजपत्री को द्विबीजपत्री से भिन्न कर रही है? तो द्विबीजपत्री में क्या होता है, जो द्वितीयक वृद्धि होती है वो पाई जाती है, जबकि एक बीजपत्री पादप में द्वितीयक वृद्धि नहीं पाई जाती। और द्वितीयक वृद्धि के लिए जो उत्तरदायी होती है वो होती है एदा। तो जो ऑप्शन नंबर बी है वो इसका सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर बीस कि चालनी तत्वों में पी प्रोटीन का कार्य क्या है? पी प्रोटीन का कार्य क्या है? चालनी पट्टिकाओं पर केलस के का निक्षेपण, सक्रिय स्थानांतरण के लिए ऊर्जा उपलब्ध करवाना, ऑटोलाइटिक एंजाइम या घाव भरने की क्रियाविधि में सहायता करना। तो दोस्तों ये क्या करती है, जो घाव भरने की क्रिया है उसमें क्या करती है, सहायता करती है। चलिए ट्वेंटी वन क्वेश्चन पे, एक सामान्य स्त्री जिसके पिता वर्णांध है की शादी एक सामान्य पुरुष से होती है तो उसके पुत्र होंगे। इसका मतलब हो गया कि जो माता है वो कैसी है, जो माता है वो रोग की वाहक है। अब रोग की वाहक है इसलिए जो पचास प्रतिशत पुरुष है वो कैसे हो जाएंगे, रोगी हो जाएंगे। तो इसमें पहला ऑप्शन है पिचहत्तर प्रतिशत वर्णांध, दूसरा पचास प्रतिशत वर्णांध, तीसरा है सभी सामान्य और चौथा है सभी वर्णांध। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है वो क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए बाईस की बात करते हैं अब। निम्न में से कौन सी कोशिका चक्र की एम प्रावस्था के दौरान केंद्र के आवरण के पुनर्निर्माण को आगे बढ़ाता है? तो इसमें पहला ऑप्शन है गुणसूत्रों द्वारा विसंगनन तथा केंद्रीय के पटल का पुनः संयोजन, दूसरा है गुणसूत्रों द्वारा अनुलेखन तथा केंद्रीय पटल का पुनः संयोजन, संकुचनशील वलय का निर्माण तथा फ्रेगमोप्लास्ट का निर्माण, संकुचनशील वलय का निर्माण तथा गुणसूत्रों द्वारा अनुलेखन। तो इसमें जो ऑप्शन ए है वही सही हो जाएगा, गुणसूत्रों द्वारा विसंगनन तथा केंद्रीय पटल का पुनः निर्माण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तेईस, उपकला कोशिकाओं का एक प्रकार है जो फ्लोपियन नलिका, श्वसनिका तथा छोटी श्वसनी की आंतरिक सतह को पंक्तिबद्ध करती कहलाती। तो होता है क्या, इनमें कौन सी उपकला पाई जाती है वो पूछी गई, शल्की उपकला, स्तंभी उपकला, पक्ष्माभी उपकला और घनाकार उपकला। तो देखिए इनमें सभी उपकला कोशिकाओं में क्या होते हैं, पक्ष्माभ पाए जाते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो जाएगा पक्ष्माभी उपकला, ऑप्शन नंबर सी। ट्वेंटी फोर की बात करें अब अपन कि निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित है, तो इनमें आपको देखना है कौन सा युग्म सुमेलित है। ट्वेंटी फोर पहला ऑप्शन राइजोबियम, फलीदार पौधों की जड़ों में उपस्थित परजीवी है।
फिर दूसरा है कवक मूल मृदा में खनिज तत्व ग्रहण करती है। तीसरा है यीस्ट बायोगैस का निर्माण करता है। और चौथा है मिक्सोमाइसिटीज दाद रोग उत्पन्न करता है। तो जो ऑप्शन नंबर कौन सा सही है इसका कि जो देखिए राइजोबियम फलीदार पौधों की मूल ग्रंथिकाओं में सहचारी का कार्य करता है, तो ये परजीवी नहीं है, यहाँ परजीवी दे रखा है। और कवक मूल मृदा में खनिज तत्व ग्रहण करते हैं, तो ये इसका सही आंसर ही हो जाएगा। कौन सा? बी, क्योंकि यहाँ देखिए आप, यहाँ परजीवी दे रखा है, यदि यहाँ सहजीवी देता, यहाँ क्या देता? सहजीवी, तो आंसर नंबर एक सही हो जाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें ट्वेंटी फाइव की। एक क्रिकेट खिलाड़ी मैदान में तेजी से गेंद का पीछा कर रहा है, इस क्रिया के लिए निम्न में से अस्थियों का कौन सा समूह सीधा उत्तरदायी है? तो कौन सा समूह सीधा उत्तरदायी है? तो इसमें अपने को क्या करना है, जो टांग की जो अस्थियां हैं उनका समूह देखना है। तो फीमर टांग में होती है लेकिन मेलियस टांग टांग में नहीं होती। ऐसी जो अल्ना है वो टांग में नहीं होगी बी ऑप्शन में। अब सी में स्टर्नम टांग में नहीं होगी, तो डी में टार्सल से फीमर है, मेटाटार्सल से टीबिया, ये सभी टांग में पाई जाने वाली अस्थियां हैं। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की। वे विषाणु जो जीवाणुवीय गुणन को संक्रमित तथा इसका अपघटन करते हैं क्या कहलाते हैं? लाइसोजाइम विषाणु कहलाएंगे, वसापघटनी विषाणु कहलाएंगे, या फिर लयन विषाणु कहलाएंगे, या अपघटनी विषाणु कहलाएंगे। तो देखिए विषाणु जीवाणु के द्वारा क्या करते हैं, अपना जीवन चक्र पूरा करते हैं और उनका संकरण और संक्रमण करें और अपघटन करें तो उसमें क्या होता है, उनका लयन हो जाता है, तो उन्हें अपन क्या कहेंगे, लयन विषाणु कहेंगे। तो ऑप्शन नंबर सी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं ट्वेंटी सेवन की। जीव उत्सर्गों तथा रसोईघरों से निकलने वाले जैविक अपशिष्टों से उत्पन्न होने वाला प्रदूषण कम किया जा सकता है, किस प्रकार से कम किया जा सकता है? इन्हें भूमिगत टैंकों में संग्रहित कर सकते हैं, इनका प्रयोग बायोगैस निर्माण में करके, सी वर्मीकल्चर द्वारा, और डी इनका जैव उर्वरकों के रूप में प्रयोग करके। तो घर में जितना भी कचरा उत्पन्न होता है उसका प्रयोग अपन किस में कर सकते हैं, बायोगैस के निर्माण में कर सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसका सही आंसर ही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें ट्वेंटी एट की। किसी जीव का द्वि अप्रभावी से संगम कला के विषमयुग्मजी या समयुग्मजी अभिलक्षण का निर्धारण करना कहलाता है। तो निर्धारण कर रहे हैं, उसका टेस्ट कर रहे हैं। तो पहला व्युत्क्रम संकरण, बी परीक्षण संकरण, द्विसंकर संकरण और प्रतिप संकरण। तो इस क्रिया में देखिए सीधी सी बात है, निर्धारण करना यानी परीक्षण करना, टेस्ट करें, टेस्ट तभी यानी किसी चीज़ का निर्धारण तभी हो पाएगा जब उसका टेस्ट करेंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा परीक्षण संकरण। ट्वेंटी नाइन में देखिए, दिए गए लक्षणों के युग्मों में से कौन सा अनेक जीवी वंशागति यानी बहुजीनी वंशागति का उदाहरण है। तो देखिए बात करते हैं अनेक जीवी वंशागति या अनेक जीवी वंशागति कौन सी है। तो मानव में कद और त्वचा का रंग, मानव में एबीओ रुधिर तथा मेरा जलापा में पुष्प का रंग, चूहे का रोम वर्णक तथा मनुष्य की जीवा का घूमना, मनुष्य की आंखों का रंग तथा दांत कोशिका रखता। तो इसमें जो मानव का कद है और जो त्वचा का रंग है उसमें काफ़ी विभिन्नताएं देखने को मिलती है। यानी अपने बात करें कि सामान्य तो द्वि जीनों द्वारा भी यदि बात करें तो कम से कम चौंसठ प्रकार के क्या हो सकते हैं, त्वचा में रंग उत्पन्न हो सकते हैं और ऐसी कद भी उत्पन्न हो सकता है। चलिए बात करते हैं ट्वेंटी नाइन के बाद थर्टी की। रेप्टिलिया वर्ग की, रेप्टिलिया वर्ग की एक छिपकली सदस्य, छिपकली नुमा सदस्य एक वृक्ष पर बैठा है, उसने अपनी पूंछ का एक, पूंछ को एक टहनी पर लपेट रखा है, तो ये जंतु कौन सा होगा। तो देखिए पहला ऑप्शन है हेमीडेक्टिलस जो द्विरूपता प्रदर्शित करता है, वेरिनस जो अनुहरण प्रदर्शित करता है, कैलोटिस जो छद्म आवरण प्रदर्शित करता है और केमिलियाना जो सुरक्षात्मक रंजन प्रदर्शित करता है। तो जो पूंछ है उसको कहाँ लपेट रखा है, टहनी पर। इसका मतलब वो नीचे गिर नहीं जाए और गिरने में उसकी क्या हो रही है, सुरक्षा हो रही है। तो जो ऑप्शन नंबर डी है वो इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए तो बात करते हैं थर्टी वन की। सभी स्तनधारियों में बिना किसी अपवाद के निम्न विशिष्ट लक्षण उपस्थित होते हैं। कौन से उपस्थित होते हैं? जरायुजता तथा द्विअवतल लाल रुधिर कोशिकाएं, अधिउदरीय वृषण तथा एक चार कक्षीय हृदय, विषमदंती तथा कपाल तंत्रिकाओं के बारह जोड़ी। डी है एक वेशमी मध्यपट तथा दुग्ध उत्पन्न करने वाली ग्रंथियां। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर सी है कि विषमदंती और कपाल तंत्रिकाओं की संख्या बारह जोड़ी, तो ये सही आंसर इसका हो जाएगा। थर्टी टू की बात करें, तंत्रिका आवेग के एक तंत्रिका रेशे के द्वारा संचरण के दौरान प्लाज्मा झिल्ली की आंतरिक सतह के संभाव्य पर किस प्रकार का विद्युत आवेश उत्पन्न होता है? ऑप्शन नंबर ए है पहले ऋणात्मक फिर धनात्मक पुनः ऋणात्मक। ऑप्शन नंबर बी बी है पहले धनात्मक फिर ऋणात्मक और आगे इसी तरह जारी रहता है। सी है पहले ऋणात्मक फिर धनात्मक आगे धनात्मक रूप से जारी रहेगा। और डी है पहले धनात्मक फिर ऋणात्मक और पुनः धनात्मक। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर ए है वो क्या हो जाएगा? सही आंसर ही हो जाएगा। पहले ऋणात्मक होगा, फिर धनात्मक होगा और फिर पुनः ऋणात्मक ही हो जाएगा, यानी पहले ध्रुवण होगा और फिर पुनः विध्रुवण हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपन थर्टी थ्री की। थर्टी थ्री है, अगर आपको विभिन्न शैवालों को भिन्न समूहों में वर्गीकृत करने के लिए कहा जाए तो आप निम्न में से किन लक्षणों को चुनेंगे? कोशिका में उपस्थित वर्णकों के प्रकार, कोशिका में संग्रहित खाद्य पदार्थों की प्रकृति, थैलस के संरचनात्मक संगठन और कोशिका भित्ति का रासायनिक संगठन। तो देखिए जो शैवालों का वर्गीकरण किया गया उसमें मुख्य जो लक्षण लिया गया था वो शैवालों में उपस्थित जो वर्णक थे वो लिया गया था। तो यहाँ कोशिका में उपस्थित वर्णकों के प्रकार सही आंसर ही हो जाएगा। थर्टी फोर में देखिए आप, थर्टी फोर में है कि एक पौधे में मैग्नीशियम की आवश्यकता होती है कोशिकाओं को परस्पर बांधने के लिए, प्रोटीन संश्लेषण के लिए, क्लोरोफिल के संश्लेषण के लिए या कोशिका भित्ति के संश्लेषण के लिए। तो वास्तव में होता है क्या, जो क्लोरोफिल का केंद्रीय परमाणु होता है वो कौन होता है? मैग्नीशियम होता है। तो यहाँ ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा? सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं थर्टी फाइव में, सोनोग्राफी के लिए मनुष्य के शरीर पर कितनी आवृत्ति की पराध्वनि किरणें डाली जाती है? तीस से पैंतालीस मेगा हर्ट्ज, पंद्रह से तीस मेगा हर्ट्ज, एक से पाँच मेगा हर्ट्ज और पैंतालीस से सत्तर मेगा हर्ट्ज। तो सोनोग्राफी में जो काम में ली जाने वाली आवृत्ति है वो हो जाएगी एक से पाँच मेगा हर्ट्ज। थर्टी सिक्स देखिए, दिए गए संरचनाओं के युग्मों में से कौन सा युग्म तंत्रिका कोशिका को अन्य प्रकार की कोशिका से विभेदित करता है? पेरिकेरियन और डेंड्राइट्स, धानी तथा रेशे, कसाब तथा मज्जाचद, केंद्रक तथा माइटोकॉन्ड्रिया। तो देखिए जो <clears throat> अपन बात कर रहे हैं किसकी, तंत्रिका कोशिका, तो उसमें डेंड्राइट्स और जो पेरिकेरियन है ये क्या होते हैं, विशेष रूप से पाए जाते हैं, जिनके आधार पर अन्य कोशिकाओं से क्या हो जाएंगे, पृथक ही हो जाएंगे। चलिए बात करते हैं थर्टी सेवन की कि एक एंजाइम के अलावा क्रेब्स चक्र टीसीए जिसको कहते हैं ट्राइकार्बोक्सिलिक एसिड चक्र के सभी एंजाइम माइटोकॉन्ड्रिया धात्री में स्थित होते हैं। यह एंजाइम प्रोकैरियो सॉरी ये एंजाइम यूकैरियोट्स की आंतरिक माइटोकॉन्ड्रिया पर तथा प्रोकैरियोट्स में कोशिका में विलय यानी जो विलय है उसमें स्थित होते हैं। तो ये एंजाइम है, कौन सा एंजाइम है ये आपको बताना है थर्टी सेवन में। तो ये जो एंजाइम होता है वो होता है कौन सा, डी नंबर का option succinate dehydrogenase, lactate dehydrogenase नहीं होगा, आइसोसाइट्रेट डिहाइड्रोजिनेज भी नहीं होगा, मेलेट डिहाइड्रोजिनेज भी नहीं होगा, होगा कौन सा, सक्सीनेट डिहाइड्रोजिनेज। थर्टी एट की बात करें अपन, अनुकूलन के फलस्वरूप जब भिन्न वंश वृक्षों की दो प्रजातियां परस्पर सदृश प्रदर्शित होती है तब इस घटना को क्या कहेंगे?
तो देखिए समान प्रदर्शित हो रही है, इसका मतलब जो विकास का प्रक्रम हो किस प्रकार का हो जाएगा, अभिसारी विकास हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए अपसारी विकास था, बी सूक्ष्म विकास, सी सह विकास और डी अपसारी अभिसारी विकास। तो अभिसारी विकास इसका राइट आंसर ही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं थर्टी नाइन की कि दिए गए युग्मों से कौन सा एक दैहिक लक्षण तथा वह जंतु जिसमें पाया जाता है सही सुमेलित है। गुद्दापुच्छ ऑक्टोपस में पाई जाती है, ऑप्शन नंबर ए। अधर तंत्रिका रज्जु जोंक में पाया जाता है। ग्रसनी क्लोम छिद्र जो भ्रूण में उपस्थित होते हैं कि केमी लियोन में पाया जाता है। अधरे हृदय वृक्ष में पाया जाता है। तो देखिए इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही हो जाएगा। अधर तंत्रिका, अधर केंद्रीय तंत्रिका तंत्र किसमें पाया जाएगा, जोंक में पाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं अपन, बोमेन ग्रंथियां स्थित होती है। बोमेन ग्रंथियां कहाँ स्थित होती है? मूत्रजनन नलिकाओं के समीपस्थ सिरे पर, अग्र पीयूष ग्रंथि पर, कॉकरोच के मादा जनन तंत्र में या मनुष्य की नाक की घ्राण उपकला में। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा, मनुष्य की नाक की घ्राण उपकला में। चलिए फोर्टी वन की बात करें कि दिए गए युग्मों में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, यानी जो भिन्नता प्रदर्शित करा उसको आपको छांटना है इनमें से। पहला है एब्सिसिक अम्ल रंध्रों को बंद करता है, दूसरा है जिब्रेलिक अम्ल पत्ती को गिराता है, तीसरा है साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन करवाता है और चौथा है इंडोल एसिटिक एसिड कोशिका भित्ति के दीर्घीकरण को संपन्न करवाता है। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर बी है जिब्रेलिक अम्ल पत्तियों को गिराता है, ये सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन फोर्टी टू की। दिए गए तत्वों में से कौन सा पादप वृद्धि के लिए आवश्यक सूक्ष्म पोषक तत्व है? मैग्नीशियम, कॉपर, जिंक या कैल्शियम, तो इनमें से बताना है और वो भी कौन सा वृद्धि के लिए आवश्यक और सूक्ष्म पोषक तत्व। तो फोर्टी टू में जो डी है कैल्शियम, वो इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं किसमें अपन फोर्टी थ्री में दो कोशिकाएं हैं, ए और बी आसन कोशिकाएं, पास पास जो उपस्थित कोशिकाएं होती है, समीपस्थ कोशिकाएं जो एक दूसरे से बिल्कुल सटी हुई होती है उन्हें अपन आसन कोशिकाएं कहते हैं। कोशिका एक का परासरण दाब है दस एटम और स्थिति दाब दे रखा है सात एटम, विसरण दाब न्यूनता दे रखी है तीन एटम। ऐसी कोशिका बी का परासरण दाब आठ एटम, स्फीति दाब तीन एटम है और विसरण दाब न्यूनता दे रखी है पाँच एटम। तो देखिए यहाँ आपको थोड़ा सा भ्रमित किया गया है इसमें, क्योंकि इसने खुद ही डीपीडी निकाल के दे दी विसरण दाब न्यूनता। ये नहीं देता तो अपन डीपीडी निकाल लेते, डीपीडी बराबर होता है क्या, डीपीडी बराबर ओपी माइनस टीपी, तो उसे निकाल लेते अपन। तो ऑस्मोटिक प्रेशर दस है और इस पर टीपी सात है तो तीन आ गया अपने आप। ऐसे इसमें से आठ में से अपन तीन निकाल देंगे, पाँच आ गए। तो होता है क्या, जितनी डीपीडी होती है अधिक जल की मांग उतनी ही क्या होती है, ज़्यादा होती है, यानी उस कोशिका में जल कम होता है। तो जल कहाँ जाएगा, कम डीपीडी से अधिक डीपीडी की ओर ही जाएगा। तो ए का डीपीडी कितना है तीन और बी बी का डीपीडी कितना है पाँच, तो कम किसमें है, बी में, तो ए से कहाँ जाएगा, बी में। तो इसमें जो ऑप्शन नंबर है पहला जल का कोशिका, जल का कोशिका बी से कोशिका ए में संचलन गलत हो गया, जल में कोई संचलन नहीं होगा ये भी गलत है, दोनों में साम्य, तो साम्य में हो ही नहीं सकता। तो ऑप्शन नंबर जो डी है वो क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर ही हो जाएगा कि जल कोशिका ए से कोशिका बी में संचलन करेगा। चलिए बात करते हैं फोर्टी फोर की। निम्न में से केलोज भित्ति से घिरा रहता है, कौन सी रचना है जो केलोज भित्ति से घिरी रहती है? तो देखिए लघु बीजाणु मात्र कोशिका क्या होती है, केलोज भित्ति से घिरी रह, घिरी रहती है। और जब लघु बीजाणु मात्र कोशिका और सूत्री कोशिका विभाजन द्वारा लघु बीजाणु बनाती है तो जो चारों लघु बीजाणु बनते हैं वो भी आपस में जुड़े रहते हैं किसी कारण, केलोज के कारण। इसमें ऑप्शन नंबर ए है वो क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा। नरयुग्मकों पर नहीं पाया जाएगा, अंड पर नहीं पाया जाएगा, परागकण पर नहीं पाया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो गया, सही हो गया। फोर्टी फाइव में आ जाए कि आवर्तबीजी पौधों के नरयुग्मक इनके विभाजन द्वारा बनते हैं। किसके विभाजन से बनेंगे, लघु बीजाणु के विभाजन से, जनन कोशिका के विभाजन से, काय कोशिका के विभाजन से, लघु बीजाणु मात्र कोशिका के विभाजन से। तो किसके विभाजन होगा, आवर्तबीजी पौधों में नरयुग्मक इनके विभाजन द्वारा बनते हैं। तो किसका विभाजन हो जाएगा, जनन कोशिकाओं की। ऑप्शन नंबर बी क्या हो जाएगा, इसका सही हो जाएगा। अब चलते हैं अपन 56 में, निम्न में से कौन सा जल प्रदूषण का जैव सूचक नहीं है, यानी जल प्रदूषण की जो सूचना है वो उपलब्ध नहीं करवाता, और वो क्या होना चाहिए, एक सजीव होना चाहिए। आपंक कर्मी, रुधिर कर्मी, अस्म मक्सी और वाहित मल कवक। तो इसमें जो अस्म मक्सी है, स्टोन फ्लाई, वो क्या हो जाएगा, सही आंसर ही हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं फोर्टी सेवन की। वृद्धि करते हुए जीव में अंगों तथा ऊतकों का विभेदन संबंधित है, किससे संबंधित है? परिवर्तित उत्परिवर्तनों से, जीनों की विविधक अभिव्यक्ति से, घातक उत्परिवर्तन से, जीनों के विलोपन से। तो देखिए जब भी कोई भिन्नता उत्पन्न होती है तो जीनों के विभेदन अभिव्यक्ति से उत्पन्न होती है। तो आंसर नंबर बीस का क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। नेक्स्ट की बात करें अपन फोर्टी एट की, पेपर्ड सलब में देखी गई औद्योगिक अति मेलानिनता साबित करती है, यानी मेलानिन वर्णकों की अत्यधिकता क्या साबित करी? इसका यथार्थ काला मेलानिन रूप प्रत्यावर्तित अनियमित उत्परिवर्तन से प्राप्त हुआ है। सलब में मेलानिन रूप का औद्योगिक क्षेत्र के हल्के रूप पर कोई वर्णात्मक प्रभाव या वर्णात्मक लाभ नहीं है। सलब के हल्के रूप का ना तो प्रदूषण प्रदूषित औद्योगिक क्षेत्र और ना ही अप्रदूषित क्षेत्र पर कोई वर्णात्मक लाभ है। अति मेलानिता एक प्रदूषण उत्पन्न करने वाला लक्षण या रूप है। तो फोर्टी एट में इससे मिल क्या रहा है, लाभ क्या हो रहा है? ये यथार्थ काला मेलानिन रूप प्रत्यावर्तित अनियमित उत्परिवर्तन से प्राप्त हुआ है, जिसके कारण जो सलब है वो औद्योगिक क्षेत्रों में रहने के लिए अनुकूलित हो जाता है, उसका रंग काला हो जाता है। तो काले जो पेड़ होते हैं उन पर जब ये यानी पेड़ों के जो तने काले होते हैं उन पर जब ये बैठता है तो अपने परभक्षियों को दिखाई नहीं देते और परभक्षी इनका शिकार ही नहीं कर पाते। चलिए फोर्टी नाइन की बात करें। एक जीन परिवर्तित सूक्ष्म जीव जो तेल अधिप्लवकों की जैव प्रत्युपाय क्रिया में सफलतापूर्वक प्रयोग किया जाता है, एक प्रजाति है। तो किसकी प्रजाति है ये? स्यूडोमोनास की, ट्राइकोडर्मा की, जेंथोमोनास की या बेसिलस की? तो ये प्रजाति हो जाएगी स्यूडोमोनास की। प्रत्येक जीवित जंतु का 96% भाग सिर्फ छह तत्वों का बना होता है। ये तत्व कौन है? तो चार तत्व दे रखे इसने, कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। तो जो मेन तत्व है दो, उनकी बात करें कौन कौन से हैं? फास्फोरस और सल्फर है, सल्फर और मैग्नीशियम है, मैग्नीशियम और सोडियम है, और कैल्शियम और फास्फोरस है। तो देखिए यहाँ अपने को जंतु में बताना है, तो जंतु के लिए फास्फोरस और जो सल्फर है वो अधिक मात्रा में आवश्यक होते हैं। तो ये हुई आज के पचास परसेंट। यदि वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, शेयर करें, और यदि चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।